हाई व्रीवन आज हम लोग बात करेंगे माइकलसन इंटरफरोमेटर के बारे में देखिए पहले इसका प्रिंसिपल देखेंगे, कॉंस्ट्राक्शन देखेंगे, फिर इसके वार्पिंग भी हम लोग देखने वाले हैं अगर आपसे एक्जाम में यह कुछा किया कि माइकलसन इंटरफरोमेटर होता क्या है तो आप तोग लिख सकते है कि माइकलसन इंटरफरोमेटर इस अन इंस्ट्रूमेंट विच वस दिसकोवर्ड बाई अलबर्ट माइकलसन इन दे ये एर 1881 ये एक इंस्ट्रूमेंट है जो कि बैसिकली हमारे एलबर्ट माइकलसन भाई साब ने बनाया थे 1881 में किसलिए बनाया थे ताकि वो आप के मोशन को डिटेक कर सके किसके प्रेजंस में इथर के प्रेजंस में और इथर होता क्या है बैसिकली स्पेस पर फिलब करने वाले जो भी मीदियम है उसे हम लोग क्या कहते है इथर कहते है जो कि हाइपोट्रेटिकल यानि की कल्पनिक क्या है मीदियम है तो इसके principle देख लेता है याने कि किस principle के आधर पर ये काम करते हैं It works on the principle of interference of light by a division of amplitude in which light from an extended source is divided into two parts of equal intensity by partial reflection and reflection देखिए interference जो भी हम लोग देखते थे pattern या फ्रिंजेस है ना उसके basis पर ये काम करते हैं देखिए जब interference pattern होते है तब हम लोग उससे दो प्रकार से achieve कर सकते हैं एक division of amplitude और डूसरा division of wave front तो यहाँ पर division of amplitude वाले principle apply होते हैं जिसमें एक wave का amplitude दो तरीके से divide कर देते हैं हम लोग जिसमें से एक को हम लोग reflection के जरिये divide कर देते हैं और डूसरा को हम लोग reflection के जरिये divide कर देते हैं और डूनों के इस intensity है जिस brightness से वो आगे जाएंगे वो दोनों बराबर होंगे इना intensity बराबर है तो इस instrument को बनाने के लिए हम लोग जो parts use किये है वो क्या है देख लेते हैं है ना five parts होते हैं जो पहला है two plane glass plates z1 and z2 यानि कि दो glass plates लेंगे हम लोग z1 और z2 और two highly polished from silver plane mirror यानि कि M1 और M2 दो plane mirrors हम लोग लेंगे और तीसरा लेंगे leveling screws यानि कुछ screws लेंगे ताकि हम लोग के जो parts of mirrors है उसे हम लोग अच्छी तरी किसे incline कर सके या उसके position को बदल सके है ना तो यहाँ पर देखिए एक source of light को भी हम लोग को use करना परेगा जो कि S मान लेते हम लोग हम लोग construction की और चलते हैं यानि कि उसे किस प्रकार से हम लोग को maintain करना पड़ेगा देखिए अब construction की और चलते हैं तो construction में आप लोग को diagram बनाना पड़ेगा है ना तो पहले देखिए तो यहाँ पर एक source S है यहाँ पर एक source S है जो कि यहां से क्या अगर points source होते हैं तो उसका जो raise होता है वो हमेशा एक point से diverse होके निकलता है ना तो उसे parallel करने के लिए हम लोगों ने क्या क्या एक lens को सामने रख दिया है ना ताकि यह जो raise है वो parallel ही आगे जा सके है आगे जाने के बार यहाँ पर क्या है दू glass plate को हम लोगों ने रख दिया जीवान और जीटू इसका नाम तो normal जीवान glass plate है और इसका नाम क्या है पता है compensated glass plate है इसका नाम ऐसे क्यों परा मैं आगे जापको पताने वाला हो है ना तो यहाँ पर एक mirror मैंने यहाँ पर लगा दिया है जो कि movable है यानि कि इस mirror को हम लोग screws के साथ क्या कर सकते है एक scale पर ऐसे move कर सकते है और इसको move करने के जरूरत क्यों परते है ताकि हम लोग क्या करे जो fringes हम लोग को दिखाई परेगा या interference pattern जो हम लोग को taliscope पर दिखाई परेगा उसको distinct करने के लिए हम लोग इसे use करते है और डूस्टरा जो mirror है वो है यह M2 है ना जो कि fixed है यानि कि यह mirror move नहीं करेंगे है ना तो हम लोग क्या करते है इस light trace को पहले यहां सा यहां तक लाए अब इस glass plate पर क्या होगा पहले थोड़ा सा reflect होगे और डूसरा reflection होगे है ना देखे पहले यहां से यहां तक अंदर आए फिर थोड़ा यहां से reflect कर दिए और थोड़ा यहां से reflect य फिर यह M1 मिरर को तक्राए और मिरर को तक्राने के बाद हमेसे क्या होता है जब यह मिरर को तक्राने के बाद हमेसे वापस चले आता है उसी पाच पर यह वापस चले आता है उसी पाच पर तो यह वापस चले आता है उसी पाच पर तो यह वापस चले आता है फिर से यहां प इस वाले के लिए देखते हैं, इस वाले लिए के लिए यह पहले यहां तक गए, कॉम्पेंसेंटिंग, जो हम लोगे पास ग्लास प्ले थे, उसके अंदर गुसे, और फिर यहां पर M2 मिरोर को तक्राए, और मिरोर को तक्राने के बाद किसी फी लाइट जो है, तेलिसकोप में अंदर चले गया, हैना, इन दोनों रेज जो आगे चले गया तेलिसकोप के अंदर, यह दोनों रेज आगे जाके क्या करेंगे, इंटर फरेंस पैटरन दिनगे, क्योंकि यह दोनों, जो है कुछ ना कुछ path difference होंगे कहने कि यह light rays मानों लेज़े 2 second लगाए telescope में आने के लिए और यह light rays mirror को दक्राने के बाल मानों लेज़े 2 millisecond से 2 second millisecond ज़्यदा लगाए तो कुछ ना कुछ ना कुछ path difference होंगे और जब path difference होंगे तो super impulse करने पर interference pattern हम लोगों को दिखाई पर जाएंगे है ना तो इसके working की ओर चलते है ना जो कोछ भी हम लोगों ने यहाँ पर practically देखा था वो हम लोग यहाँ पर theoretically देखने वाले हैं जिसे देखिए पहला point क्या है plane z1 divides incident line into two parts reflected and transmitted यानि कि यह जो द्लास पर आप लोगों को दिखाए पहल रहा है z1 यह क्या क्या दो parts में incident light को divide कर दिया एक को reflected और दूसरा क्या है transmitted है ना अब दूसरा को देखिए the reflected beam falls on mirror m2 normally यानि कि जो reflected beam है वो m1 mirror को normally यानि कि perpendicularly तच होके यहाँ पर फिर से reflect होके और जीवान के पास आई फिर से telescope में घुज गए इसे हम लोग कैसे लिखेंगे the reflected beam falls on mirror m2 normally gets reflected big देखिए यहाँ पर यह क्या है इसे हम लोग m2 मान लेते हैं लिखने के time के लिए और इसे हम लोग m1 मान लेते हैं ताकि लिखते समय हम लोग के पास कोई भी confusion ना हो यहाँ पर यह जो reflected beam है यह m2 को तक्राइब फिर से वापस चले आए और फिर अंदर telescope में चले गए the reflected beam falls on mirror m2 normally gets reflected back along same path then after passing through g1 it enters telescope t यह तो अब चमज गए दूसरा जो transmitted beam था after passing through compensating glass g2 यह जो transmitted rays है after passing through compensating glass g2 यह mirror m1 को तक्राइब mirror को m1 को तक्राइब और returns back यहने कि वापस चले आए उसी path में और g1 को touch करके telescope के अंदर खुझ गए और telescope जो है वो दोनों beams को receive किये है और दोनों जो light beams थे वो एक ही source से तो emit होके आये थे है ना तो जो light rays दो होंगे वो दोनों coherent होंगे हैना coherent मतलब अगर एक ही source से दो beams निकले है ना तो उन दोनों beams को हम लोग coherent कह सकते हैं अगर दो sources होते मान लेजे तो हम लोग coherent है या नहीं उसा देखने के लिए कुछ mathematical terms लगाते लेकिन यहां पर same source है तो obviously coherent होंगे और यह दोनों beams आगे जाके interference करेंगे जिसके result पर हम लोगों बहुत सारी interference patterns देखने को मिलेंगे तो आप अप लोग वीडियो को समझके और कोछ भी डाउट हो दो आप मुझे कॉमेंट सेक्समें बता सकते हों मिलते एगले वीडियो पर टब तक के लिए जय हिंद